हेलो गाइज दिस इस मी अंकुर उपादिया है वेलकम टू आवर चैनल शेयर मार्केट एनलिसिस बात करने वाला हूं हिंडाल को के शेयर के बारे में इस टॉक पे मैंने कल भी वीडियो मनाई थी और आप सभी को बताया था इस टॉक कही ना कही नेगेटिव होता हुआ देकी कही ना कहीं आपको चौदा सो शेयर पॉजटिव भी कहीं चारओं सीटाू जिसे टेजी आ है वह आपको देखने को मिल रही है कहीं ना कहीं स्टौक में और हिंडाल को की बात करें तो इसमें कहीं ना कहीं आपको आज फ्लैट कारोबार होता हुआ होँ सुभा से नीचे था इस टॉक बट अभी अभी शार बाउंस बैक आया है जिसमें इस टॉक फ्लैट होता हुआ दिख रहा है है 577 और लो है 561 का वोलियम्स की बात करें तो 12 मिलीयन वोलियम्स अभी तक ट्रेड हो चुके हैं और की बात करें तो 10 मिलियन के अवरेज वोलियम्स को थो ऐस टॉक ने और अभी दो बज रहे हैं ठीक है उससे बात आगे बढ़ते हैं P.E. की बात करें तो 10 के P.E. पे ये शियर ट्रेड करता है मार्केट केप की बात करें तो 1,20,000 करोर का मार्केट केप है आदे परसेंट की डिविडेंट रिल्ड है स्टॉक की एक साल में 500% के रिटन्स आपको इस स्टॉक ने डिलिवर्ड करें बहुत ही शानदार तेजी स्टॉक ने दिखाई ए एक साल की बात करें तो वहाँ भी 62% के रिटन्स डिलिवर्ड करें अगर आप दो साल पहले इस स्टॉक का प्राइस देखो तो 90 रुपे पे था और आज ये शेर आपको 570 पे आता हुँ दिख रहा है अब इस टॉक कहीं ना कहीं ग्रीन में आता हुआ दिख रहा है देखिए इस टॉक में कल के सेशन में एक बड़ी बिक्वाली आती हुई दिखी जहां से आपने देखो इस टॉक में क्या हुआ कि 550 रुपीज सी वन सैड बनका है 560 के नीचे स्टॉक अगर निकलता है तो 555 के रॉण इस टॉक जहां से भागा था वो पूरी गेंज गिब अप करता हुआ या तो यहां पे डवल बॉटम लगके दोबारा उपर जाएगा स्टॉक अगर यह ब्रेक करता है तो ट्रेंड लाइन का जो सपोर्ट है वह कहीं ना कहीं टेस्ट करता हुआ दिखेगा और वह वह सपोर्ट कहीं ना कहीं आपके लिए 545-30 के लेबल पर आता हुआ दिखेगा बड़े चार्ट में देखो तो वन साइड रेली देखने को मिल रहे हैं इन फक्रेंट तो नहीं कह सकते हैं लेकिन हाईयर हाई और करता नहीं है यह स्टॉक 6 महीने के चार्ट में देखूं या फिर एक साल के चार्ट में देखूं 6 महीने की बात कुन तो स्टॉक में करीब करीब 400 रुपीज से तेजी चल रही है जो अभी तक continue चलती हुई दिख रही है मुझे लगता है यह जो लेवल सभी स्क्रीन पर आ फिर exit यही बहुत बात करने वाला हूं मैं आज की इस वीडियो में कल के session में बड़ा कट आने के बाद कहीं ना कहीं थोड़ा सा दर बैट गया है जो कहीं ना कहीं हम आज discuss करेंगे तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं उससे पहले मैं आपको बता दूँ अगर आप को जो stop loss दिया है पहला support कहीं ना कहीं 555 के round निकल के आता है यह level respect देना चाहिए इस level को स्टॉक को यहीं से तेजी बनी थी one sided और स्टॉक ऊपर में पूरे gains give up करता हुँ दिखा है बहुत तेज गिरावट आई है 29 मार्च को 631 पे था और 1 अपरेल को 564 यानि कि आप दो द 1.5% का SL होगा आपका और बाय करने की recommendation है आपका पहला target कहीं ना कहीं मुझे जो लगता है वो बनना चाहिए 600 के something का 600 तक जाना चाहिए इस stock otherwise अगर stop loss ब्रेक करता है तो second SL जो निकल के आएगा जो long term वालों के लिए जो medium term वालों के लिए वो गा 535 540 के levels का अगर वो stock ब्र प्रेंड लाइन उसका breakdown देखने को मिलेगा चार्ट पे जो positive था वो neutral होता हुआ दिखेगा फिर कहीं ना कहीं जाके हमें review करना हुआ बट as of now मुझे stock काफी positive दिखता है brokerage houses की बात करें तो 780 का targets आता हुआ दिखा है stock पे metal stocks पे काफी जादा bullish है और aluminium counter आप देखी रहे हो कि साब से भाग रहे हैं और stock यही लीड करता हुआ दिख रहा है अभी correction आई यह काफी time बात 10% की बट मुझे लगता है यह आपके लिए opportunity ऐसे grab करना चाहिए second thing आप NMDC का share देखी रहे हो iron ore कहां पे जा रहा है iron ore के prices में भी अच्छा खासा उचाल देखने को मिल रहा है यह मेरी वीडियो हिंडाल को शेयर पर होप आप सभी को समझ और पसंद दौन आई होगी thank you so much for watching this video have a great day